Hello friends, welcome in online agriculture e platform. Student, आज के हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर यानी कायिकीय विकार। वैसे तो आप crops में पढ़ते हैं इसको, हर एक crops में कोई ना कोई आपको डिसऑर्डर देखने को मिलता है, लेकिन मैं सारे के सारे डिसऑर्डर एक साथ डिस्कस करने वाला हूं। लॉजिकली भी बात करेंगे और बहुत आसानी से भी आप लोगों को याद हो जाएगा। बट सबसे पहले मैं बात करूंगा कि फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होते क्या है, कायिकीय विकार होते क्या है। देखो, वैसे तो physiological disorder is a type of disease यानी रोग के ही प्रकार होते हैं, लेकिन ये रोगों से थोड़े अलग है, इसलिए हम इनको फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर बोलते हैं। जनरली क्या है कि प्लांट्स में तीन तरह के डिजीज देखने को मिलते हैं। एक तो बायोटिक यानी जैविक रोग, दूसरे सेमी बायोटिक यानी अर्धजैविक रोग, और तीसरे जो होते हैं वो एबायोटिक यानी अजैविक रोग। बायोटिक या जैविक रोग का मतलब क्या होता है, कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, कोई भी सूक्ष्म जीव है, उससे होने वाला जो रोग होता है वो कौन सा रोग होता है, बायोटिक होता है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म में मैं बात करूं जैसे फंगस है यानी कवक है, बैक्टीरिया यानी जीवाणु है, माइकोप्लाज्मा, फाइटोप्लाज्मा ना, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। इनके कारण प्लांट में कोई एबनॉर्मलिटी आती है, कोई असामान्य स्थिति उत्पन्न होती है, तो अपने उसको बायोटिक डिजीज बोल देते हैं। एक था सेमी बायोटिक यानी अर्धजैविक। सेमी बायोटिक या अर्धजैविक का मतलब क्या है, जैसे आपने सुना होगा वायरस। वायरस क्या है, लिविंग और नॉन लिविंग थिंग के बीच की कनेक्टिंग एक मान लो कि चेन है, यानी जैविक और अजैविक के बीच की योजक कड़ी होती है वायरस। कहने का मतलब ये जब जीव के संपर्क में है तो ये जीवित जैसे करेक्टर शो करता है, और जब ये जीव के संपर्क में नहीं होता है तो ये मृत जैसे करेक्टर शो करता है। यानी सजीव और निर्जीव के बीच की क्या होती है, ये एक तरह से योजक कड़ी होती है, इनको जोड़ने की एक कड़ी होती है। तो कोई भी डिजीज जो वायरस या वायरोड से होता है उसको हम सेमीबायोटिक बोल देते हैं। कोई भी डिजीज है जो वायरस या वायरोड से होता है हम उसको क्या बोलेंगे, सेमीबायोटिक यानी अर्धजैविक, क्योंकि वायरस कभी जीवित है और कभी क्या है, निर्जीव है, दोनों के बीच का एक कनेक्टिंग लिंक मान सकते हो आप, है ना। और तीसरे जो डिजीज है वो एबायोटिक होते हैं। एबायोटिक यानी अजैविक रोग होते हैं। अजैविक रोग कौन से होते हैं, जो किसी इन्वायरमेंटल एडवर्स कंडीशन यानी वातावरण की प्रतिकूल दशा के कारण हो, या फिर किसी न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी या टॉक्सिसिटी से हो जाए, यानी किसी पोषक तत्वों की कमी या विषाक्तता के कारण हो जाते हैं, या फिर अपने मिसमैनेजमेंट की वजह से, जैसे वाटर इरेगुलेशन कर दिया, तो इसकी वजह से अगर प्लांट में कोई एबनॉर्मलिटी हो जाती है, असामान्य स्थिति उत्पन्न हो जाती है, तब हम उसको एबायोटिक डिजीज बोल देते हैं, यानी अजैविक रोग बोल देते हैं। तो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर जो है वो कौन से प्रकार के रोग में आता है, एबायोटिक डिजीज में आता है। यानी एबायोटिक डिजीज को हम फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर या फिर क्या बोल देते हैं, कायिकीय विकार। तो ये जितने भी crops है उन सब के कायिकीय विकार एक साथ स्टडी हो जाए और हमें आसानी से याद हो जाए, इसलिए ही मैंने ये लेक्चर डिजाइन किया है जो आपको काफी हेल्प करने वाला है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं बोरोन की डेफिशिएंसी से होने वाले डिसऑर्डर। आपको पता है प्लांट्स के अंदर सबसे ज्यादा जो डिसऑर्डर है वो बोरोन, कैल्शियम, कॉपर और जिंक की कमी से है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा तो आपको लिस्ट जो लंबी मिलेगी ना वो पहले नंबर पे बोरोन की मिलेगी और दूसरे पे आपको कैल्शियम की देखने को मिलती है। तो सबसे पहले हम क्यों ना बोरोन का ही डिस्कशन कर लेते हैं। देखो अब एक चीज ध्यान रखना है यहाँ पे, कुछ के बारे में तो हम बिल्कुल नॉर्मल सा डिस्कस करेंगे और कुछ के बारे में थोड़ा सा डिटेल से डिस्कस करेंगे ताकि कैसा भी क्वेश्चन क्यों ना आ जाए हम उसको फाइट कर देंगे, चाहे वो जेआरएफ का है, चाहे वो नेट का है, चाहे वो पीजी का है, चाहे वो किसी भी लेवल का क्वेश्चन आ जाए, फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर से आपका कोई क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला। बस आप इस सेशन में बने रहिए और अगर आपको ये सेशन पसंद आ जाए तो लोगों के साथ भी Share करना है, ठीक है, अकेले फायदा नहीं उठाना है और नहीं पसंद आए तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए सबसे पहले हम बात करें इंटरनल नेक्रोसिस इन मैंगो, आम का आंतरिक उत्तक्षय। जो सबसे पहले डिजीज है वो बोरोन की, सबसे पहले जो डिसऑर्डर है वो सारे के सारे बोरोन की डेफिशिएंसी से होने वाले हैं। तो सबसे पहला है इंटरनल नेक्रोसिस इन मैंगो, आम का आंतरिक उत्तक्षय। आम का जो आंतरिक उत्तक्षय है वो किसकी डेफिशिएंसी से, बोरोन डेफिशिएंसी से। सबसे पहले हम बोरोन से रिलेटेड डिसऑर्डर है उन्हीं पे डिस्कस करने वाले हैं। तो इंटरनल नेक्रोसिस इन मैंगो, आम का आंतरिक उत्तक्षय बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है। चलो हम इस पे थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। जनरली होता क्या है, आप तो बस ये डायग्राम देख लीजिए, ये लिखा क्या है स्क्रीन पे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, चाहे आप हिंदी मीडियम के हैं, इंग्लिश मीडियम के हैं, कुछ नहीं, जस्ट ये पीडीएफ आपको online agriculture टेलीग्राम पे मिल जाएगा। एक शानदार पीडीएफ है, आपको रीड आउट करना पड़े इसलिए मैं आपको ये पीडीएफ शो कर रहा हूं, यहां पे सिर्फ आपको समझना है। जनरली इंटरनल फ्रूट नेक्रोसिस के अंदर क्या होता है, आम के आंतरिक उत्तक्षय में क्या होता है, आम का जो निचला भाग होता है वो ज्यादातर क्या है, ग्रीन रह जाता है, वो ज्यादातर क्या है, ग्रीन रह जाता है। और अंदर से हम अगर स्टोन की तरफ से देखें, अगर हम स्टोन की तरफ से देखें तो आपको क्या है, ब्राउन ब्लैक नेक्रोटिक एरिया देखने को मिलेगा, यानी यहां भूरापन सा हो जाएगा, कुछ जेल जैसा देखने को मिलेगा। ये नेक्रोटिक यानी मरे हुए उत्तक आपको देखने को मिलते हैं, ये इसका सिम्टम है। यानी बाहर से तो आधा जो नीचे वाला पार्ट है वो डार्क ग्रीन सा रह जाता है और अंदर जब काटोगे तो स्टोन के पास आपको जनरली क्या है, ब्राउन ब्लैक नेक्रोटिक लेसन देखने को मिलते हैं, यानी भूरे काले से ऐसे धब्बे आपको देखने को मिलते हैं।
और ये प्रॉब्लम आपको जनरली जो नॉर्थ इंडियन वेराइटी है या सेंट्रल इंडियन वेराइटी उनमें बहुत कॉमन देखने को मिलती है। उत्तर भारत की किस्में हैं और केंद्र भारत की किस्में हैं, उनमें बहुत कॉमन देखने को मिलती है। जैसे दशहरी और लंगड़ा जो है, दशहरी और जो लंगड़ा इसके लिए सेंसिटिव होते हैं। दशहरी और जो लंगड़ा आम है ना, वो इसके लिए बहुत सेंसिटिव होते हैं, उनमें ये प्रॉब्लम सबसे ज्यादा होती है। और नीलम इसके फ्री होती है, यानी जो नीलम वेराइटी है उसके अंदर आपको इंटरनल फ्रूट नेक्रोसिस नहीं देखने को मिलता है, आम का आंतरिक उत्तक से नहीं देखने को मिलता है। आपसे पूछ ले सबसे ज्यादा किसमें देखने को मिलता है, आप बोलेंगे दशहरी में देखने को मिलता है, लंगड़ा में देखने को मिलता है। किसमें नहीं देखने को मिलता, तो किसमें नहीं देखने को मिलता, नीलम। ये किसकी कमी से हो रहा है, बोरोन की कमी से हो रहा है। तो जाहिर सी बात है हम इसके कंट्रोल के लिए क्या कर सकते हैं, या तो आप अगस्त के महीने, सॉरी अगस्त क्या अक्टूबर, अक्टूबर के महीने में क्या करेंगे, प्रत्येक गड्ढे में 500 ग्राम बोरेक्स दे देंगे। या तो आप अक्टूबर के महीने में क्या करेंगे, 500 ग्राम जो बोरेक्स है वो प्रति गड्ढा दे देंगे। एक तो ये तरीका है। दूसरा आप क्या कर सकते हैं, जो बोरेक्स होता है उसके 0.5% का, 0.5% का बोरेक्स के 0.5% का स्प्रे फ्रूट सेट होते समय करेंगे। किस समय करेंगे, फ्रूट सेट होते समय करेंगे। और उसके बाद दो स्प्रे और कर देंगे, 10 से 15 दिन के इंटरवल में कर देंगे। फ्रूट सेट होते समय 0.5% का आप बोरेक्स का स्प्रे करेंगे और उसके 15 डेज, 10 टू 15 डेज इंटरवल में ये स्प्रे दो और कर देंगे, तो फिर अपने ऑर्चार्ड के अंदर इंटर्न जो इंटरनल फ्रूट नेक्रोसिस है यानी आम का आंतरिक उत्तक है वो नहीं देखने को मिलेगा। ठीक है, तो पहला हमारा डिसऑर्डर था और इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है। और मैंने आपको इसके साथ साथ इसकी जो टॉलरेंट वेराइटी है और सेंसिटिव वेराइटी है उनके बारे में भी बता दिया है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, अगला डिसऑर्डर देखते हैं कौन सा है, hard fruit in citrus. Hard fruit in citrus यानी नींबू वर्गीय फलों में कठोर फलों का बनना, ये भी बोरोन डेफिशिएंसी से होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा मैं आपको इसके बारे में भी बता देता हूं, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होंगे उनके बारे में बताएंगे, बाकी के बारे में नहीं बताएंगे। देखो आप ये फ्रूट देख रहे हैं, ये हार्ड फ्रूट है। जनरली इसमें क्या होता है, होता बोरोन की डेफिशिएंसी से। किसकी डेफिशिएंसी से होता है? जनरली बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है। ठीक है, इसका जो बाहर का छिलका होता है, पील होता है, वो हार्ड हो जाता है और इसमें नोडल से बन जाते हैं, यानी गांठें सी जनरली बन जाती है और ये थोड़ा लंपी देखने को मिलता है। ठीक है, इसकी वजह से ये क्या है, थोड़ा लंपी। ये जो बाहर का पील है, छिलका है, वो हार्ड हो जाएगा, इसमें गांठें सी देखने को मिलेगी, ये ड्राई हो जाएगा और थोड़ा लंपी देखने को मिलेगा और प्री मैच्योर ड्रॉप भी हो जाएगा, यानी पकने से पहले ही क्या है, ये गिर भी जाएगा। जब आप इसको अंदर से काट के देखेंगे तो इसके जो एल्बिडो यानी जो सफेद वाला पार्ट होता है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, एल्बिडो, वो भी इसमें क्या होता है, ऐसे ग्रेनुलर जैसा हो जाता है, दानेदार और मोटा हो जाता है, थिक हो जाता है और इसमें रस नहीं होता है। कई बार आपके पास आखिरी नींबू एक ही बचता है और उस पर जोर लगाते हो, रस नहीं निकलता, फिर दांतों से दबाने की कोशिश करते हो, समझ लो वो कौन सा फ्रूट है, हार्ड फ्रूट है। ठीक है, तो हार्ड फ्रूट में जनरली क्या होता है, जो आउटर का पील होता है यानी छिलका होता है वो हार्ड हो जाता है, उसमें से गांठें सी देखने को मिलती है और वो लंपी जैसा हो जाता है। फ्रूट है वो पकने से पहले ही गिर जाता है और अपने इसको काटते हैं तो इसके अंदर क्या है, जो एल्बिडो है उसके छोटे छोटे ग्रेनुलस दाने से बन जाते हैं और वो थोड़ा मोटा भी हो जाता है और जूस परसेंटेज है वो बहुत घट जाता है। तो इसी को हार्ड फ्रूट बोलते हैं। और हार्ड फ्रूट किसकी कमी से होता है, बोरोन की डेफिशिएंसी से देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगले डिसऑर्डर की मैं बात करूं, अगला डिसऑर्डर है हार्ट रोट यानी हृदय सड़न, क्राउन रोट यानी शीर्ष सड़न भी बोल सकते हैं इसको। ये दोनों ही डिसऑर्डर हार्ट रोट और क्राउन रोट ये आपको गन्ने में भी देखने को मिलते हैं और मैरीगोल्ड यानी गेंदा में भी देखने को मिलते हैं। जनरली इनका जो स्टेम होता है उस स्टेम के बीच के अंदर क्या होता है, ऐसे ब्राउनिंग स्टार्ट हो जाती है, जिसको अपने हार्ट रोट या फिर क्राउन रोट के नाम से जानते हैं। ये भी बोरोन डेफिशिएंसी की वजह से होता है, बोरोन की कमी की वजह से देखने को मिलता है। ज्यादा इंपॉर्टेंट लिए नहीं है इसलिए मैंने इसके बारे में कुछ ज्यादा डिस्कस नहीं किया। नेक्स्ट है hen and chicken disease in grapes. Hen and chicken disease in grapes, अंगूर का मुर्गा मुर्गी रोग है ना, ये भी किसकी कमी से होता है, बोरोन की कमी से आपको देखने को मिलता है। देखते हैं इसमें क्या होता है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट भी है ये। देखिए जितना इंटरनल फ्रूट नेक्रोसिस इंपॉर्टेंट है उससे कहीं ज्यादा ये एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है। जनरली क्या होता है, बोरोन की डेफिशिएंसी से जो अंगूर का गुच्छा होता है, आप इन दोनों गुच्छे को देख सकते हो, दोनों क्लस्टर को देख सकते हो, कुछ फ्रूट का साइज तो क्या है नॉर्मल होता है और कुछ फ्रूट का साइज क्या हो जाता है छोटा, जिससे गुच्छा पूरा डेवलप नहीं हो जा पाता, क्लस्टर वो पूरा डेवलप नहीं हो पाता, खाली खाली आपको लगेगा। ठीक है, ये बोरोन डेफिशिएंसी की वजह से होता है। बहुत सारा इससे नुकसान होता है क्योंकि अब देखो ऐसा गुच्छा तो आप नहीं खरीद के लाने वाले हैं, यानी ये मार्केटेबल साइज अटेंड ही नहीं कर पाएगा, अट्रैक्टिव नहीं होगा, लोग खरीदेंगे ही नहीं इसको, सीधी सी बात है। ये बोरोन डेफिशिएंसी की वजह से होता है। इसमें जो नॉर्मल साइज है उसके लिए तो हम बोल देते हैं हैन शब्द, क्या बोल देते हैं, हैन शब्द बोल देते हैं। और जो छोटे साइज के होते हैं उनके लिए चिक शब्द यूज करते हैं। कौन सा, चिक, इसलिए अपने इसको हैन एंड चिक्स डिसऑर्डर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम, हैन एंड चिक्स डिसऑर्डर बोलते हैं। जो बड़े साइज का उसको हाँ हैन बोलेंगे और छोटे साइज का है अपने उसको क्या बोलते हैं, चिक्स बोलते हैं। हैन एंड चिक्स डिसऑर्डर है ये। और फ्रेंच भाषा के अंदर इसको क्या कहा जाता है, मिलरंडेज भी कहा जाता है। तो मिलरंडेज किसका नाम है, हैन एंड चिक्स का ही नाम है। हैन एंड चिक्स को हम मिलरंडेज भी कहते हैं। और मिलरंडेज जो है वो कौन सी लैंग्वेज का वर्ड है, वो फ्रेंच लैंग्वेज का वर्ड है। ठीक है, तो ये पूछ लिया जाता है हैन एंड चिकन या hen and hen and chicks या फिर मिलरंडेज डिसऑर्डर है वो किसकी डेफिशिएंसी से देखने को मिलता है, तो आप बोलेंगे कि ये बोरोन डेफिशिएंसी से आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट अपने चलते हैं फ्रूट नेक्रोसिस ऑफ आंवला।
फ्रूट नेक्रोसिस ऑफ आंवला, आंवला का उत्तक से, ये भी इंपॉर्टेंट है। आंवला में जो उत्तक से होता है वो किसकी कमी से देखने को मिलता है? बोरोन की डेफिशिएंसी से देखने को मिलता है। किसकी डेफिशिएंसी से? बोरोन की डेफिशिएंसी से। ये भी इंपॉर्टेंट डिसऑर्डर है, तो थोड़ा सा मैं आपको इसके बारे में भी बता देता हूं। देखिए, fruit necrosis of amla, fruit necrosis of amla है, ये जनरली बोरोन की कमी से ही होता है। इसके अंदर क्या होता है, फ्रूट पे से नेक्रोटिक लेशन बन जाते हैं, नेक्रोटिक पेच बन जाते हैं। अगर बोरोन की डेफिशिएंसी बहुत ज्यादा हो जाती है, अगर बोरोन की डेफिशिएंसी बहुत ज्यादा हो जाती है तो ये जो स्पॉट्स होते हैं या नेक्रोटिक जो एरिया होता है, उत्तक क्षय का जो क्षेत्र होता है वो बढ़ता जाता है और पूरे फ्रूट पर भी फैल सकता है। ये जनरली आंवला में किसकी कमी से होता है? बोरोन की कमी से। अगर आपको इसका इलाज करना है तो आप क्या करेंगे, बोरेक्स का छिड़काव करेंगे। कितने प्रतिशत का? 0.6% के बोरेक्स का आप छिड़काव करते हैं, ठीक है। और ये छिड़काव 2-3 बार आप रिपीट कर देंगे तो फ्रूट नेक्रोसिस होने के चांसेस क्या है, बहुत कम हो जाएंगे, बहुत घट जाएंगे। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। चलिए अगर हम बात करें वैरायटी की तो आप हाथीजूल जिसको फ्रांसिस बोलते हैं वो इसके लिए बहुत ज्यादा सेंसिटिव होती है। हाथीजूल या फ्रांसिस के अंदर ये जो डिसऑर्डर है बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। वहीं पर अगर मैं चकाया की बात करूं तो चकाया इससे फ्री होती है, यानी बिल्कुल क्या है, रेसिस्टेंट है। चकाया में ये प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलती है। चलिए अब और देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डिसऑर्डर जो बोरोन की डेफिशिएंसी से होते हैं या टॉक्सिसिटी से होते हैं। तो अगला है वाटर कोर इन एप्पल। गौर करिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये थोड़ा सा स्पेशल है। Water core in apple special कैसे? बोरोन की टॉक्सिसिटी से होता है। हालांकि नाइट्रोजन और बोरोन दोनों की टॉक्सिसिटी से होता है और कैल्शियम की डेफिशिएंसी से देखने को मिलता है। कुछ और भी फैक्टर इसके लिए काम करते हैं और इंपॉर्टेंट है, आजकल बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। देखिए क्या होता है, जनरली जो वाटर कोर इन एप्पल है इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा, एक तो जनरली क्या है, ये हाई लीफ फ्रूट रेशियो जो होता है, लीफ टू फ्रूट रेशियो जो होता है वो हाई होता है, उसकी वजह से भी देखने को मिलता है। पत्ती और फल का अनुपात अगर अधिक होता है तो भी देखने को मिलता है। उसके अलावा नाइट्रोजन और बोरोन, नाइट्रोजन और बोरोन की विषाक्तता की वजह से टॉक्सिसिटी से भी देखने को मिलता है। उसके अलावा ये जो विकार है ये कैल्शियम की कमी से भी देखने को मिलता है। किसकी कमी से देखने को मिलता है? कैल्शियम की कमी से देखने को मिलता है। उसके अलावा हाई टेम्परेचर, अधिक तापमान में भी ये विकार आपको देखने को मिलता है, है ना, अधिक तापमान में भी आपको ये विकार देखने को मिलता है। तो high leaf to fruit ratio यानी अधिक पत्ती से फल के अनुपात में देखने को मिलेगा। नाइट्रोजन और बोरोन की विषाक्तता के कारण होता है, कैल्शियम की कमी के कारण होता है, अधिक तापमान के कारण ये विकार आपको देखने को मिलता है। ज्यादातर जो बड़े साइज के फ्रूट होते हैं ना वो इससे ज्यादा प्रभावित होते हैं।
ज्यादातर बड़े साइज के जो फ्रूट होते हैं ना वो इससे ज्यादा प्रभावित होते हैं। और आपने देखा होगा सेब में कई बार ऐसे वाटरी स्पॉट हो जाता है ना, वाटरी लेशन बन जाता है, और इसी को हम क्या बोलते हैं, वाटर कोर बोलते हैं। इसी को हम क्या बोलेंगे, वाटर कोर बोलेंगे। जनरली अगर हम देखें कि ये प्रॉब्लम किसमें ज्यादा देखने को मिलती है, डेलेसियस में ज्यादा देखने को मिलती है, जोनाथन में भी ज्यादा देखने को मिलती है, सत-, आ, सत्यामन में भी देखने को मिलती है, फूजी में भी देखने को मिलती है, और हनी क्रिस्प जो होता है उसके अंदर भी ये प्रॉब्लम आपको अच्छी खासी देखने को मिलती है। यानी ये जो यहाँ पे मैंने बताई है ये कुछ सेंसिटिव वैरायटी है जिनके अंदर वाटर कोर की समस्या आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलती है। नेक्स्ट चलते हैं अपने अगला जो, आ, डिसऑर्डर है बोरॉन की डेफिशिएंसी या टॉक्सिसिटी से करते हैं बात। क्राउन चोकिंग इन कोकोनट। देखो क्राउन चोकिंग है जो, अ, नारियल के अंदर, वो भी आपको जनरली बोरॉन की डेफिशिएंसी से या फिर हाई लेवल ऑफ कैल्शियम या कैल्शियम की टॉक्सिसिटी से। क्राउन चोकिंग जो है नारियल के अंदर, कोकोनट के अंदर, वो आपको बोरॉन की कमी और कैल्शियम की टॉक्सिसिटी से देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट है क्रैकिंग इन टोमेटो, टमाटर में फलों का फटना। क्रैकिंग इन टोमेटो, टमाटर में फलों का फटना। मेन जो कारण होता है वो तो होता है बोरोन डेफिशिएंसी, बट इसके पीछे कई कारण होते हैं। चलो अपने डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि क्रैकिंग जो समस्या है, क्रैकिंग जो प्रॉब्लम है, वो बहुत सारे फ्रूट्स के अंदर आपको देखने को मिल जाती है। तो सभी का भी एक मोटा-मोटा अनुमान हो जाएगा। चलो अपने डिस्कस कर लेते हैं। ध्यान देना है सबसे पहले आपको, जो ये सेल वॉल है, अगर इसमें मॉइस्चर कम हो जाता है, नमी कम हो जाती है, तो इसमें खिंचाव होता है, सिकुड़न होती है, तो फल फट जाता है, फ्रूट है उसके अंदर आपको क्रैकिंग देखने को मिलती है। तो सबसे पहली बात है कि इसके अंदर सिकुड़न होगी कैसे, खिंचाव होगा कैसे, ये सिकुड़ा, सिकुड़ेगा कैसे। तो सबसे पहला कारण तो ये हो सकता है कि आपने खेत में वाटर इंबैलेंस कर दिया, कभी तो बहुत ज्यादा दे दिया और कभी बहुत कम दे दिया। जब कम दिया तब इसमें क्या है, जो सेल वॉल है वो सूखी और उसके अंदर सिकुड़न होगी और वो फटेगा। इरेगुलर वाटरिंग की वजह से, यानी अनियमित सिंचाई देते हो, अनियमित पानी देते हो, उसकी वजह से आपको क्रैकिंग देखने को मिलेगी। पहला रीजन तो है ये इरेगुलेशन वाटरिंग, या फिर आप बोलेंगे अनियमित पानी देने की वजह से। दूसरा क्या होता है, जो कोशिका भित्ति है उसके नीचे जो कोशिका झिल्ली होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है, उसकी जो पारगम्यता होती है, परमेबिलिटी होती है, उसको बोरोन कंट्रोल करता है। कौन कंट्रोल करता है? बोरोन कंट्रोल करता है। अगर बोरोन की डेफिशिएंसी है, बोरोन की कमी है, तो पानी क्या है, सेल वॉल तक आ नहीं पाएगा, सेल वॉल सूख जाएगी और सेल वॉल सिकुड़ जाएगी, यानी श्रिंकेज हो जाएगी, जिससे फ्रूट है उसके अंदर क्रैकिंग आ जाती है। ये दो मेन रीजन है, दो मुख्य रीजन है इसके क्रैकिंग के, दो मेन फैक्टर है जो इसके लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। एक तो कौन सा फैक्टर है यहाँ पे, एक तो, अ, मतलब वाटर इंबैलेंस है, यानी क्या है, जल का असंतुलन है, यानी जो इरिगेशन है वो अनियमित तरीके से दे रहे हो, और दूसरा बोरोन की डेफिशिएंसी है। और भी इसके कारण है, बात करते हैं।
देखिए, अगर नाइट्रोजन की विषाक्तता होती है, टॉक्सिसिटी होती है, अगर नाइट्रोजन टॉक्सिक लेवल में होता है तो वो क्या करता है, सेल वॉल को कमजोर कर देता है। अगर सेल वॉल कमजोर होगी तो जाहिर सी बात है जल्दी फटेगी, सेल वॉल कमजोर है तो जल्दी फटेगी। अदर जो फैक्टर है यानी गौण जो कारक है वो नाइट्रोजन की टॉक्सिसिटी हो सकती है। नेक्स्ट जो मैं अदर फैक्टर में बात करूं तो देखो जो सेल वॉल है वो किसकी बनी होती है, सेल वॉल है वो किसकी बनी होती है, कैल्शियम की बनी होती है। किसकी, कैल्शियम। अगर कैल्शियम कम होगा तो सेल वॉल भी क्या होगी, कमजोर होगी, और सेल वॉल कमजोर होगी तो भी क्या है, जाहिर सी बात है फ्रूट फटेगा। तो नाइट्रोजन की टॉक्सिसिटी भी हो सकती है और कैल्शियम की कमी भी इसके लिए रेस्पॉन्सिबल हो सकती है। मेन तो दो कारण है, बोरोन की डेफिशिएंसी और वाटर इरेगुलेशन यानी नमी का असंतुलन, ये दो मेन फैक्टर है। अदर फैक्टर में नाइट्रोजन की टॉक्सिसिटी भी होगी, कैल्शियम की डेफिशिएंसी भी हो सकती है। पोटास क्या करता है, किसी फ्रूट, वेजिटेबल या स्टेम को मजबूती देता है। अगर पोटास की डेफिशिएंसी है तो भी ऐसा हो सकता है, पोटास की डेफिशिएंसी है तो भी ऐसा हो सकता है, क्योंकि पोटास की कमी होने की वजह से भी क्या होता है, जो कोशिका भित्ति है वो कमजोर हो जाती है। मेन फैक्टर तो बोरोन की डेफिशिएंसी और वाटर इरेगुलेशन है, यानी बोरोन की कमी और नमी का असंतुलन है। लेकिन अदर फैक्टर गौण कारक है वो नाइट्रोजन की विषाक्तता, नाइट्रोजन टॉक्सिसिटी हो सकती है, कैल्शियम डेफिशिएंसी हो सकती है, पोटास डेफिशिएंसी हो सकती है और हाई टेम्परेचर हो सकता है, क्योंकि अधिक पानी से भी सेल वॉल सूख जाती है, हाई टेम्परेचर भी हो सकता है। तो चार गौण कारक बता दिए और दो मैंने मेन कारक बता दिए, यानी मुख्य फैक्टर बता दिए, और ये छह के छह रेस्पॉन्सिबल होते हैं, ये छह के छह रेस्पॉन्सिबल, किसी में पांच है किसी में चार है, लेकिन कोई ना कोई तो होगा, लेकिन दो मेन है वो तो हमेशा ही होंगे। लेकिन टमाटर की अगर मैं बात करूं तो टमाटर में boron deficiency, water irregulation, nitrogen toxicity, calcium deficiency और पोटास डेफिशिएंसी, पांचों के पांचों फैक्टर होते हैं। इवन हाई टेम्परेचर भी होता है, छह के छह फैक्टर है वो फ्रूट फटने के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं, फल फटने के लिए उत्तरदायी होते हैं। हो सकता है आपने शुरू वाले दो ही पढ़े हो, लेकिन ये फैक्टर छह काम करते हैं। अब क्या है, फ्रूट क्रैकिंग को आप कंट्रोल कैसे करेंगे? देखो प्रति हेक्टर 15 से 20 किलो टमाटर के खेत में क्या करेंगे, बोरेक्स है उसका एप्लीकेशन करेंगे। किसका, बोरेक्स का। उसके अलावा आप क्या करेंगे, 0.25% का 2 से 3 बार बोरेक्स का स्प्रे करेंगे ना। कब करेंगे, फ्रूट सेटिंग से लेके राइपनिंग तक, ताकि फल न फटे, ठीक है। और उसके अलावा वाटर रेगुलेशन रखें, है ना, सिंचाई है वो प्रॉपर आप संतुलित रखें। अब जैसे क्रैकिंग है वो आपको और भी फ्रूट में देखने को मिल जाती है, मैंने यहाँ पे पता नहीं फोटो ली है, ये देखो क्रैकिंग आपको किसमें देखने को मिलेगी, पोमग्रेनेट में भी देखने को मिलती है, अनार में भी देखने को मिलती है, ठीक है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो आपको बील में भी देखने को मिलती है, बील बेलपत्तर एगल मार्मोलस जिसको आप बोलते हैं, उसमें भी देखने को मिलती है। सिट्रस नींबू वर्गीय में भी देखने को मिलती है, टमाटर में तो देखने को मिल ही रही है, और सलरी के अंदर भी देखने को मिलती है, पार्सनिप के अंदर भी देखने को मिलती है। जिसमें भी क्रैकिंग देखने को मिले, क्रैकिंग के लिए सभी यही फैक्टर रेस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है, सारे के सारे ये फैक्टर रेस्पॉन्सिबल होते हैं। सेम अनार में भी यही फैक्टर रेस्पॉन्सिबल है। लेकिन अब हम बात करें अनार की ऐसी कौन सी वैरायटी है जिनमें क्रैकिंग नहीं देखने को मिलती है, तो एक तो बेदाना बोस्क है, दूसरी आपुली है, तीसरी खोग है, चौथी गुल ऐसा है। यानी बेदाना, बोसक, आपुली, कौ, गुल ऐसा है, ये कुछ वेराइटियां हैं जिनके अंदर आपको क्रैकिंग नहीं देखने को मिलती। अब हम बात कर रहे हैं पोमग्रेनेट की, है ना, अनार की बात कर रहे हैं, तो इनमें ये क्रैकिंग नहीं देखने को मिलती है, बाकी में क्रैकिंग हो सकती है। हमें क्रैकिंग से रोकने के लिए क्या करना चाहिए, एक तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का छिड़काव करना चाहिए 0.1%, क्योंकि कैल्शियम की डेफिशिएंसी होती है। उसके अलावा बोरेक्स का भी 0.1% का छिड़काव करना चाहिए फ्रूट सेटिंग से लेकर, है ना। और 15 डेज के इंटरवल में, 15 दिन के अंतराल में ये स्प्रे अपने को कितनी बार कर देनी चाहिए, 3 बार कर देनी चाहिए। ये तो है मेन चीजें। उसके अलावा एंटी ट्रांसपेरेंट के रूप में, है ना, आ, मतलब जो ट्रांसपेरेंट का विरोधी होते हैं उनके रूप में आप फिनोल का 5% का एप्लीकेशन कर सकते हैं, या पैराफिन जो लिक्विड होती है उसका 1% का जो आप है वो स्प्रे कर सकते हैं। ये जनरली स्प्रे है, ये हार्वेस्टिंग से 4 से 5 सप्ताह पहले कर सकते हैं। जी ए थ्री के 120 पीपीएम का भी स्प्रे करते हैं तो आपको काफी अच्छा लाभ देखने को मिल जाता है। बाकी मेन आप जो वाटर रेगुलेशन है वो प्रॉपर करें, या फिर ऐसी वेराइटीज लगाएं जिनके अंदर क्रैकिंग की प्रॉब्लम नहीं होती है। ये देखो क्रैकिंग आपको बील में भी देखने को मिलती है, और इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो क्रैकिंग है वो कैरेट में भी देखने को मिलती है, गाजर में भी देखने को मिलती है, ठीक है, सिट्रस में भी देखने को मिलते हैं। फैक्टर वो के वो रेस्पॉन्सिबल है, लेकिन गाजर में इक्के दुक्के फैक्टर और हो सकते हैं। देखो गाजर के अंदर जो अपने क्रैकिंग नहीं बोलेंगे, यहाँ पे गाजर के अंदर स्प्लिटिंग बोल देते हैं, है तो cracking, splitting is also a cracking, है ना, स्प्लिटिंग भी क्रैकिंग है, लेकिन गाजर के अंदर जो क्रैकिंग है वो किसके कारण है, वाटर इंबैलेंस के कारण तो है ही है, बोरोन डेफिशिएंसी के कारण भी है, नाइट्रोजन की टॉक्सिसिटी के कारण भी है, उसके अलावा इसका जेनेटिकल फैक्टर भी है। इसके अलावा क्या है, इसका जेनेटिकल फैक्टर भी है। गाजर में जो बोरोन उसकी कमी है, नाइट्रोजन की टॉक्सिसिटी है, वाटर का इंबैलेंस है, और उसके अलावा जो जेनेटिक फैक्टर होता है वो और रेस्पॉन्सिबल होता है। गाजर में क्या क्या कारण हो सकते हैं, boron deficiency, nitrogen toxicity, water imbalance और साथ साथ में जेनेटिक रीजन भी हो सकता है, ठीक है। अगर हम ज्यादा स्पेस पे गाजर लगाते हैं तो स्प्लिटिंग देखने को मिल जाती है, ठीक है। जब सूखा काल होता है तब स्प्लिटिंग देखने को मिल जाती है, वाटर इंबैलेंस में बात आ जाती है। नाइट्रोजन की टॉक्सिसिटी से देखने को मिलती है, लेकिन नाइट्रोजन में भी अगर अमोनियम की टॉक्सिसिटी ज्यादा होती है तब आपको स्प्लिटिंग ज्यादा देखने को मिलती है, ठीक है।
अगर हम क्लोराइड यूज करते हैं तो नाइट्रोजन की टॉक्सिसिटी है वो अपने आप ही क्या हो जाती है, कम हो जाती है। उसके अलावा जो गाजर की अगेती किस्में होती है, यानी अर्ली जो कल्टीवार है, कैरेट के जो अर्ली कल्टीवार है, गाजर के जो अगेती किस्में हैं, उनके अंदर आपको क्रैकिंग है वो ज्यादा देखने को मिलती है। तो मैंने आपको हर तरह की क्रैकिंग है उसके बारे में बता दिया है। अब क्वेश्चन इससे बाहर कुछ भी नहीं आ सकता और इससे डीप आप जान भी नहीं सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको एक बेसिक कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करनी है। अगर आप पैथोलॉजी की स्टडी कर रहे हैं और जिसमें डिसऑर्डर की स्टडी कर रहे हैं तो आप इसको गहराई से पढ़ेंगे, तभी आप गहराई से जानेंगे, अदरवाइज आपको इतना ज्यादा मतलब नहीं होता। नेक्स्ट है ब्राउनिंग या ब्राउन रोट या red rot of cole crop, गोभी का भूरा अथवा लाल सड़न रोग, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सीधी सी बात है, होता तो बोरोन डेफिशिएंसी से ही है। इसको हम ब्राउनिंग भी बोल देते हैं, ब्राउन रोट भी बोल देते हैं, रेड रोट भी बोल देते हैं, यानी भूरा सड़न भी बोल देते हैं, लाल सड़न भी बोल देते हैं और भूरापन भी बोल दिया जाता है। चलो इसको भी अपने देख लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि इंपॉर्टेंट डिजीज है इसलिए देखना भी जरूरी है। ये मेनली आपकी किसकी कमी से होता है, बोरोन की कमी से ही होता है। किसकी कमी से होता है, बोरोन की कमी से ही होता है। शुरू में क्या होता है कि वाटर सोक्ड एरिया बनता है इस दिशा में। कौन सा एरिया बनता है, वाटर सोक्ड एरिया बनता है। धीरे धीरे इसका कलर जो होता है वो ब्राउन होता जाता है और ये ऊपर तक फैलता जाता है और फूल तक फैल जाता है। और कुछ दिनों बाद ये क्या है, और ज्यादा गहरा हो जाता है, यानी लाल से रंग का हो जाता है। ये शुरू में भूरा होता है इसलिए हम इसको ब्राउनिंग या ब्राउन रोट, और बाद में अधिक सीवर कंडीशन में ये क्या है, रेड से कलर का हो जाता है, तब अपने इसको क्या बोल देते हैं, रेड रोट भी बोल दिया जाता है, लाल सड़न भी बोल दिया जाता है। अब इसके कंट्रोल के लिए आप क्या करेंगे, 20 किलो प्रति हेक्टर बोरेक्स है वो खेत में छिड़क, सॉरी खेत में डालेंगे, एप्लीकेशन करेंगे, या फिर आप क्या करेंगे, 0.2% बोरेक्स का स्प्रे करेंगे। कितने का, 0.2% बोरेक्स का है वो स्प्रे करेंगे। तो ये ब्राउनिंग आपने देख ली है, इस तरह की हो सकता है कि आपने मार्केट में देखी भी होगी। तो ये क्या है, एक तरह से ब्राउनिंग है। क्लियर है। नेक्स्ट चलते हैं अपने बोरोन से और कौन से डिसऑर्डर होते हैं इनको भी देखते हैं। मैं आपको पूरे डिटेल के साथ बताता जा रहा हूं, ठीक है। और अगर आप इनको एक बार इस लेक्चर को ढंग से देख लेंगे, साथ में इमेजेस भी है तो आपको आसानी से याद रहेगा। ब्लैक स्पॉट ऑफ मैंगो है ना, आम का काला धब्बा रोग। ब्लैक स्पॉट ऑफ मैंगो, आम का काला धब्बा रोग। देखो आम का काला धब्बा रोग, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि ये बोरोन डेफिशिएंसी से होता है, बोरोन की कमी से होता है, लेकिन यहां फिर मैंने इसको बीच में डिस्कस में क्यों लिया, इसका कारण क्या है। देखो इसका कारण यह है कि ये जो डिजीज है, ये जो डिसऑर्डर है, विकार है, ये बोरोन की कमी होने पर ज्यादा दिखता है, बोरोन से नहीं होता। लेकिन अगर बोरोन की डेफिशिएंसी है तो ये रोग जल्दी हो जाएगा।
तो ये हम ये बोल देते हैं कि ये बोरोन की कमी से भी होता है। बोरोन की कमी से नहीं होता, बोरोन की कमी होता है तो ये डिसऑर्डर जल्दी हो जाता है, विकार जल्दी हो जाता है। जनरली होता किससे है ये? कोई भी औद्योगिक क्षेत्र के पास अगर आम का बाग लगा है और स्पेशली जो ईंट का भट्टा होता है, ब्रिक्स किलन होता है, उसके पास लगा हुआ होता है तो ठीक है, तो ये डिसऑर्डर आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। ये क्या होता है, जो जहरीली गैसें हैं या फिर मैं बोलूं पॉल्यूटेड जो गैसेज है उनकी वजह से होता है, जिसके कारण क्या होता है ये ब्लैक कलर के स्पॉट बन जाते हैं और ये पल्प तक अंदर तक चले जाते हैं, पल्प की क्वालिटी को खराब कर देते हैं और मार्केट में प्राइस को भी खराब कर देते हैं। मेनली इसके लिए जो पॉल्यूटेड गैस रेस्पॉन्सिबल होती है वो सल्फर डाइऑक्साइड होती है। मेन तो ये सल्फर डाइऑक्साइड के कारण ही होता है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड के कारण भी हो सकता है और इसके अलावा मैं बात करूं तो मेथेन के कारण भी हो सकता है। किसके कारण होता है? मेथेन। इन तीनों ही गैसों के कारण होता है, लेकिन सबसे मेन रेस्पॉन्सिबल किस मेन रेस्पॉन्सिबल जो गैस है वो कौन सी है? सल्फर डाइऑक्साइड है। अगर बोरोन की डेफिशिएंसी होती है तो ये डिसऑर्डर बहुत ज्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। कारण इसका सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और मेथेन भी हो सकता है, लेकिन बोरोन की डेफिशिएंसी होते समय ये विकार आपको ज्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। अगर हम बात करें सबसे ज्यादा जो सेंसिटिव है वो कौन सी है? दशहरी। दशहरी में ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा देखने को मिलती है और किसमें नहीं देखने को मिलती है? जो लखनऊ सफेदा होता है उसमें बहुत कम देखने को मिलती है, न के बराबर आपको देखने को मिलती है। बचाव क्या है? सबसे पहला बचाव तो यही है कि हम उस ईंट के भट्टों से इसको क्या रखें, दूर रखें, ब्रिक्स किलन से या इंडस्ट्रियल एरिया से दूर रखें। अगर हमारा ऑर्चार्ड देखो, अगर हमारा ऑर्चार्ड ईस्ट टू वेस्ट है ना, किलन के मतलब पूर्व से पश्चिम की ओर है, ईस्ट टू वेस्ट है, तब तो अपने डिस्टेंस कितना रखेंगे, मतलब कितनी दूरी पे लगाएंगे, 1.6 किलोमीटर एटलीस्ट डिस्टेंस होनी चाहिए। अगर नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन में है तब हम कितनी दूरी पे लगाएंगे, कम से कम 0.8 किलोमीटर की दूरी पे तो लगाना ही लगाना चाहिए। और पास में जो भी औद्योगिक एरिया है, ईंटों का भट्टा है, उसकी जो चिमनी होती है उसकी हाइट कम से कम 15 से 18 मीटर होनी चाहिए ताकि धुआं ऊपर से ऊपर निकल जाए। और ये रूल भी है सरकार का, चिमनी नीचे नहीं होनी चाहिए। तो अगर कम किसी का भट्टा भी लगा हुआ पास में तो हम जाके बोलेंगे भाई चिमनी का साइज प्रॉपर करो, अगर साइज नीचे है तो हम उनको क्लेम कर सकते हैं। तो चिमनी का साइज कितना होना चाहिए, कम से कम 15 से 18 मीटर होना ही चाहिए। अब देखो इसके कंट्रोल के लिए आप क्या करते हैं, 10 ग्राम प्रति लीटर पानी के अंदर बोरेक्स मिला के, यानी 0.2% का भी सॉल्यूशन ले सकते हैं या फिर एक लीटर में आप 10 ग्राम का भी ले सकते हैं। एक लीटर में 10 ग्राम का मतलब है कि लगभग 0.1% का ना, 0.1% का सॉल्यूशन आप ले सकते हैं, दो का भी ले सकते हैं, 0.2 का, लेकिन ज्यादातर 0.1% का आप सॉल्यूशन लेंगे। और फ्लावरिंग के समय उसके बाद फ्लावरिंग के पंद्रह एक दिन बाद फ्रूट सेट होते समय तीन एक बार अपने इसका क्या कर देते हैं, स्प्रे कर देते हैं, तो फिर ये विकार आपको नहीं देखने को मिलता। उसके अलावा एल्केलाइन सॉल्यूशन जो होता है, क्षारीय सॉल्यूशन होता है, उसका भी छिड़काव करते हैं, फायदा मिलता है। या तो कास्टिक सोडे के 0.8% का छिड़काव कर दो, या जो वॉशिंग सोडा होता है उसके 0.5% का अगर आप छिड़काव कर देते हैं, जब जो फ्रूट होता है ना वो मटर के दाने के समान का होता है, तब अगर हम ये छिड़काव करते हैं तो बहुत फायदा मिलता है। और फिर 15 दिन के अंतरवाल में एक या दो और छिड़काव कर देते हैं एल्केलाइन सॉल्यूशन का, तो ये जो ब्लैक स्पॉट है ये आपको नहीं देखने को मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट अपने और डिसऑर्डर की बात करें जो बोरॉन की डेफिशिएंसी से आपको देखने को मिलते हैं, तो नेक्स्ट है अपना ब्लैक स्पॉट ऑफ पी, मटर का काला धब्बा रोग। मटर का काला धब्बा रोग प्योर बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है। मटर का काला धब्बा प्योर बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है। जैसे ये मटर है तो मटर पे क्या होता है, छोटे छोटे ब्लैक स्पॉट बन जाते हैं बोरोन की कमी से, है ना, छोटे छोटे, ज्यादा नहीं प्रभावित करते लेकिन होता बोरोन की डेफिशिएंसी से ही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला डिसऑर्डर की बात करूं, डाईबेक ऑफ रास्पबेरी, रास्पबेरी का उल्टा सूखा रोग। वैसे तो देखो जो डाईबेक होता है वो कॉपर से प्रभावित होता है, कॉपर की डेफिशिएंसी से होता है। बाकी हम जब कॉपर डिस्कस करेंगे तब बताएंगे, और भी कारण होते हैं लेकिन मेनली कॉपर है। लेकिन रास्पबेरी है उसके अंदर जो डाईबेक होता है वो बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है। किसकी डेफिशिएंसी से होता है? बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है। नेक्स्ट है ब्राउन स्पॉट ऑफ एप्रीकोट, खुमानी का भूरा धब्बा, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये, रास्पबेरी वाला भी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, खुमानी का भूरा धब्बा भी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पे एक भी डिसऑर्डर नहीं छोड़ने वाला, सारे डिसऑर्डर डिस्कस करेंगे। खुमानी का भूरा धब्बा है ये बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है। ज्यादातर ब्राउन स्पॉट या ब्राउनिंग जो होती है ना वो बोरोन की डेफिशिएंसी से होती है। किसकी डेफिशिएंसी से? बोरोन की डेफिशिएंसी से। ब्राउन हार्ट यानी भूरा हृदय, क्राउन हार्ट या हार्ट रोट, किसका? बीट रूट का यानी सलजम का और रेडिश का, मूली का। देखिए जो ब्राउन रोट की अगर हम बात करें या फिर हार्ट रोट की अगर बात करें शुगर बीट के अंदर, सॉरी मैंने क्या बोला, सलजम, सलजम नहीं चुकंदर, चुकंदर के अंदर हम बात करें या मूली के अंदर बात करें तो जो सेंटर पार्ट होता है ना वो ब्राउन हो जाता है और बाद में काला पड़ जाता है, तो हम इसको ब्राउन हार्ट या फिर हार्ट रोट भी बोल देते हैं। ठीक है, ये जनरली आपको किसकी डेफिशिएंसी से देखने को मिलता है? बोरोन की डेफिशिएंसी से देखने को मिलता है। ये डिसऑर्डर आपको जनरली क्या है, आ, सलजम में भी देखने को मिलेगा, गाजर में भी देखने को मिलेगा, यानी कैरेट में, रुतबग्स में भी देखने को मिलेगा, और उसके अलावा जो के रेडिश होती है उसके अंदर भी देखने को मिलता है। जो हार्ट रोट है या ब्राउन रोट है ये आपको कैरेट में भी देखने को मिलेगा, टर्निप यानी सलजम में भी देखने को मिलेगा, रुतबक के अंदर भी देखने को मिलेगा, रेडिश यहां लिखा नहीं हुआ है, रेडिश में भी देखने को मिलेगा, और ये शुगर बीट आपका है ही, इसमें भी देखने को मिलता है। ये किसकी डेफिशिएंसी से होता है? बोरोन की कमी से होता है। तो अगर आप इस पे ओवरकम करना चाहते हो यानी इसका कंट्रोल करना चाहते हो तो आप किसका एप्लीकेशन करेंगे? बोरेक्स का। कितने परसेंट का? 0.2% बोरेक्स का एप्लीकेशन करेंगे। नेक्स्ट अपने बात करें क्रैक्ड स्टेम इन सलरी। जो सलरी होता है उसका स्टेम खाया जाता है, तो सलरी का जो तना होता है वो बोरोन की डेफिशिएंसी से फट जाता है। बोरोन की डेफिशिएंसी से सलरी के तने के अंदर भी आप क्रैकिंग देखते हो। देखो कोई भी फ्रूट है, कोई भी वेजिटेबल है, उसमें क्रैकिंग बोरोन डेफिशिएंसी से होती है, गार्लिक को छोड़ के। गार्लिक में जो स्प्लिटिंग होती है यानी गार्लिक का जो बल्ब होता है वो किस कारण फटता है? देरी से हार्वेस्टिंग करने की वजह से, यानी लेट हार्वेस्टिंग करने की वजह से। बाकी किसी में भी क्रैकिंग आ जाए, स्प्लिटिंग आ जाए, बोरोन डेफिशिएंसी और वाटर इंबैलेंस तो पक्का है, बोरोन डेफिशिएंसी और वाटर इंबैलेंस तो पक्का है। लेकिन गार्लिक में ध्यान रखना है, लहसुन में ध्यान रखना है, उसमें लेट हार्वेस्टिंग रीजन होता है। क्या रीजन होता है उसमें? लेट हार्वेस्टिंग होता है, वो रीजन होता है। नेक्स्ट है आकासिन इन रेडिश। देखो जो रेडिश होती है, मूली होती है, अगर वो सेंटर से ब्राउन होती है, अगर उसमें सेंटर में सड़न होती है, तब तो हमने ब्राउन हार्ट बोला इसको, या फिर क्राउन हार्ट बोला, या हार्ट रोट बोला। लेकिन अगर ये ब्राउनिंग साइडों में होती है, मूली में अगर ये ब्राउनिंग आपको साइडों में देखने को मिलती है, मूली में ये ब्राउनिंग अगर आपको साइडों में देखने को मिलती है, तो आप इसको क्या बोलेंगे? अकासिन बोलेंगे। कौन सा डिसऑर्डर बोल देंगे इसको? अकासिन डिसऑर्डर बोलेंगे। नेक्स्ट है टॉप सिकनेस ऑफ टोबैको। देखो एक चीज ध्यान रखना, बोरोन की जो डेफिशिएंसी है ना वो एपिकल बड पे देखने को मिलती है, शीर्ष कलिका पर देखने को मिलती है। बोरोन की डेफिशिएंसी आपको एपिकल बड यानी शीर्ष कलिका पर देखने को मिलती है। जो प्लांट के अंदर इमोबाइल होते हैं, अगतिशील जो होते हैं, उनकी कमी के लक्षण हमेशा शीर्ष में ही देखने को मिलते हैं। तो कैल्शियम और बोरोन दोनों ही क्या है? अगतिशील है, इमोबाइल है, इन दोनों की ही डेफिशिएंसी आपको शीर्ष पे देखने को मिलेगी। और जिनकी डेफिशिएंसी एपिकल बड में होगी, शीर्ष में ज्यादा होगी, वो ही फ्रूट और वेजिटेबल के अंदर भी सबसे ज्यादा डिसऑर्डर करते हैं, यानी सबसे ज्यादा प्रभावित करते हैं। इसीलिए तो आप बोरोन और कैल्शियम की डेफिशिएंसी से सबसे ज्यादा डिसऑर्डर पढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ये जो टॉप सिकनेस है, हाँ, टॉप सिकनेस तो बताया नहीं। टॉप सिकनेस का मतलब है कि जो शीर्ष होता है वो इसे मुरझाया सा लटका हुआ सा पड़ा रहता है, मुरझाया सा हुआ या लटका हुआ सा पड़ा रहता है। तो ये किसकी कमी से होता है? ऐसे लटका हुआ लटक सा जाता है।
अगर ऐसे घूम जाता है तब तो हुकिंग बोलते हैं, और ऐसे लटक जाता है तब सिकनेस बोलते हैं। सिकनेस जो टॉप सिकनेस है वो बोरोन की कमी से होता है, और हुकिंग हमेशा याद रखना कैल्शियम डेफिशिएंसी से होता है। प्लांट्स के अंदर कोई सा भी प्लांट्स का नाम बोल दे और हुकिंग बोल दे तो कैल्शियम की कमी है, और कोई से प्लांट का नाम बोल दे और सिकनेस बोल दे, टॉप सिकनेस, शीर्ष का सिकनेस की बात कर दे तो टॉप सिकनेस हमेशा बोरोन की कमी से होता है, और जो हुकिंग होती है वो हमेशा कैल्शियम डेफिशिएंसी से होती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है येलो टॉप ऑफ लूसर्न, रिजके का येलो टॉप। देखो रोज रिजके का खेत है उसमें क्या होगा, जो शीर्ष होगा वो पीला। अभी मैंने कहा ना बोरोन की कमी कहां देखने को मिलती है, शीर्ष में देखने को मिलती है। तो रिजके के खेत में सारे पौधों में जो शीर्ष होगा वो येलो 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 दिखता जाएगा आपको, ऐसे लगेगा पूरे खेत में येलो चादर बिछा दिया आपने ना, तो उसको हम येलो टॉप ऑफ लूसर्न बोलते हैं। ये भी बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है ना, रिजके का येलो टॉप। नेक्स्ट है fruit cracking in pomegranate and bael, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। स्प्लिटिंग इन कैरेट, गाजर के अंदर फल, गाजर जड़ों का फटना, ये भी मैं आपको बता चुका हूं। तो ये बोरोन की डेफिशिएंसी से होने वाले मेन डिसऑर्डर थे। तो आज के सेशन में मैंने सिर्फ बोरोन का डिस्कस किया है, अगले सेशन में मैं डिस्कस करूंगा कैल्शियम, कॉपर और जिंक। उसके बाद एक और सेशन, टोटल तीन सेशन के अंदर सारे के सारे आपके डिसऑर्डर है वो कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, सबसे ज्यादा डिसऑर्डर बोरोन और कैल्शियम से है, तो नेक्स्ट सेशन में कैल्शियम, कॉपर और जिंक तीनों के डिस्कस करेंगे और उसके बाद बचे हुए जो डिसऑर्डर है वो नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। तो आज के इस सेशन में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है, जाहिर सी बात है यहां तक देख रहे हो इसका मतलब पसंद आया है, और पसंद आया तो शेयर करना बिल्कुल भी न भूलिएगा। Thank you.